प्रिये विद्यार्थियों, आज हम लोग इस कड़ी में रविंद्र के लेकर द्वारा रचित पाठ पतज़र में तूटी पत्तियां को समझने का प्रयास करेंगे. इस पाठ में संकलित दो प्रसंग हैं, पहला प्रसंग गिन्नी का सोना है और दूसरा प्रसंग जहेन की देन है. आज हम लोग इन दोनों प्रसंगों को पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि आखिर ये पतज़र की तूटी पत्तियां हिंदी में कैसे आई? रबींद्र के लेकर मूलतह कोंकडी भाषा के लेखक हैं, लेकिन कम शब्दों में अधिक बातें कहना उनकी लेखन शैली की सबसे बड़ी विशेश्चता है. जहेन की देन कोंकडी भाषा में उथामबे नामक पुस्तक का हिंदी अनुबाद है. उथामबे का कोंकडी में अर्थ होता है सावन के महीनों में वर्षा के बाद पेड़ों पर से तपकने वाला पानी. लेकिन इसके लिए हिंदी में कोई बहुत ही अच्छा नाम न मिलने के कारण लेखक के इस कोंकडी उथामबे को अनुबादक ने पतज़ड में तूटी पत्तिया नाम दे कर प्रकाशित किया. यह जो पुस्तक है इस पुस्तक में रविंद्र के लेकर ने समाज के परिपेक्ष में, मानुवियता के परिपेक्ष में और जो स्रीवन का सत्य है उस जीवन के सत्य को लेकर चुनिंदा प्रसंगों को संकलित किया गया है. तो यह चुनिंदा प्रसंगों में दो प्रसंगे यहां संकलित किये गये हैं और इन दोनों प्रसंगों को हम लोग आज पढ़ेंगे. लेकिन इन प्रसंगों को पढ़ने और समझने से पहले लेखक के बारे में भी जानना, समझना मुझे आवश्यक लगता है. तो आईए सबसे पहले हम लेखक के बारे में समझें, उसके बाद हम इन प्रसंगों को समझेंगे और उसे अपने जीवन सापेक्ष में, अपने ब्यवहार में हम किस तरह शामिल करें, इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे. तो लेखक परिचे, इस पाठ के लेखक हैं रविंद्र के लेकर, और इनका जन्म कोंकर छेत्र में ही हुआ था, वे छात्र जीवन में ही गोवा मुक्ती आंदोलन में शामिल हो गए थे, वे बचपन से ही गांधी जी के विचारों से प्रभावित थे. इसलिए उन्हें गांधी वादी चिंतक के रूप में भी पहचाना जाता है और उन्हें साहित्य जगत में एक गांधी वादी चिंतक के रूप में ही पहचान मिली है। इसलिए आज कल आप सुनते होंगे हर जगा लोग कहते हैं कि ठीक है आपका यह विचार है लेकिन मेरा विचार आपके विचार से नहीं मिलता है, मेरा अपना अलग विचार है। ठीक है हम सभी के विचारों का स्वागत करते हैं लेकिन क्या वह विचार हम अपना सकते हैं जो समाज और देश के हित में न हो। क्या हम उस किसी विचार को अपना सकते हैं जो व्यक्ति को विकास के राह में बाधा उत्पन करें नहीं अपना सकते। इसलिए विद्यार्थियों हमें यह समझना होगा कि जो विचार है, जो हमारा दृष्टी कोण है, जो हमारे जीवन के अनुभव हैं उसमें स्वतंत्रता तो हो लेकिन उसमें मौलिक्ता हो। उन्होंने अपने अनुभव द्वारा स्वतंत्र चिंतन से मौलिक्ता के साथ मानविये सत्य तक पहुँचने की चेश्टा की है। उनकी रचनाओं में हम देखेंगे कि उनकी रचनाओं से जब हम गुजरते हैं तो हमें ऐसा एक अहसास होता है कि वे हर संभव मानविये सत्य को पाठकों के समच रखने के लिए बेचैन रखते हैं और वे रखते भी हैं। रविंद्र केलकर कोंकणी और मराथी के बड़े लेखकों में शुमार करते हैं। वे मूलता कोंकणी और मराथी के लेखक हैं लेकिन उनकी कुछ पुष्टकें हिंदी और गुजराती में भी प्रकाशित हैं। कुंकडी में 25 और मराठी में लगभग तीन पुष्टकें प्रकाशित है केलेकर ने अनेक लेखकों की पुष्टकों का संपादन भी किया है और जिसमें काका कालेलकर की पुष्टकें प्रमुख रूप से हम सभी जानते हैं रविंद्र केलकर को गोवा कला अकादमी के साहित्य पुरसकार तथा अन्य कई पुरसकारों से सम्मानित किया गया है उनकी प्रमुख रचनाओं में उजबाढ़ाचे सूर, समिधा, सांगली, उथामबे कोंकडी में है और कोंकडीचे, राजकरण, जापान, जसा, दिसला, मराठी में हैं तथा पतज़ड में तूटी पत्तियां हिंदी में प्रमुख रूप से हम लोग उसे जानते हैं हिंदी में लिखी उनकी ये पुष्टक पतज़ड में तूटी पत्तियां मूलता अनुबादित किताब है, जैसा कि मैंने अभी पहले बताया भी था आपको कि मूलता वो थामबे है और उसी का यह हिंदी अनुबाद है लेकिन इस पत्ज़ड में तूटी पत्तियों में बहुत सारे प्रेरक प्रसंग है विद्यार्थियों आपको याद होगा आप शुरू से पढ़ते रहे हैं कि पंचतंत्र की कहानिया, हितोपदेश की कहानिया और बहुत सारी ऐसी जातक कथाएं जिनको पढ़कर हमें जीवन के प्रती एक सकारात्मक द्रिष्टी कौन मिलता है और यहां भी केलकर साहब ने अपनी इन पुस्तकों में जीवन के उन प्रसंगों को शामिल किया है जिसे पढ़कर हमें एक अलग जीवन द्रिष्टी मिलती है तो यहां जो दोनों अन्स संकलित किया गया है इन दोनों अन्सों को आज हम लोग समझेंगे तो सबसे पहले हम पहले अन्स को लेते हैं जिसका शिर्षक है गिन्नी का सूना जिद्यार्थियों ऐसा माना जाता है कि थोड़े कहकर बहुत कुछ कह देना कविता का गुन होता है लेकिन जब हम कभी किसी गद्य रचना को पढ़ते हैं और उसमें कविता जैसा गुन दिखाई देता है तो उसके सार को समझना नहीं पढ़ता बलकि उसकी व्याख्या करनी पढ़ती है यहां जब हम गिन्नी के सूना को पढ़ेंगे या जहेन की देन भी पढ़ेंगे वहां भी आपको कहीं कहीं ऐसा महसूस होगा कि इस पंग्ती की व्याख्या क्या हो सकती है तो मैं अभी कोशिश करूँगा कि आपको समझाऊं लेकिन जहां कठीन लेखन होता है वहाँ व्याख्या की आवश्यक्ता पढ़ती है लेकिन केलकर साहब के लेखन में एक अलग ही बात है कि इसकी व्याख्या करने की आवश्यक्ता नहीं पढ़ती लेकिन उसे पढ़कर छोड़ा भी नहीं जा सकता उनका मनन और चिंतन करना अनिवार्ज होता है क्योंकि मनन और चिंतन के वगएर आप अच्छी से अच्छी चीजों को भी अगर आप पढ़ लेंगे तो वह आपके जीवन में कहां वह प्रभावित करेगा आपको और उससे आप क्या सीख सकेंगे इसकी जो है बहुत बड़ी मुश्किल हमारे सामने रहती है तो उनके लेखन को पढ़कर हमें जहां एक और सुक्ति कथाएं जातक कथाओं की याद आती है और वहीं हम उसे पढ़कर अपने ज और सकता है और आप सभी भारत के भावी नागरीक हैं आपकी भूनिका होगी तो एक अच्छा नागरीक अगर हमारे देश को मिलेगा तो हमारा देश दुनिया में अपने उस गौरवशाली अतीत के साथ बरतमान में भी खड़ा होगा और आगे एक कदम के बदले वो दस कदम चलेगा द्यार्थियों मुझे उमीद है कि आप इसको ठीक तरह से समझ रहे होंगे अब हम आगे बढ़ते हैं और इसके पहले प्रसंग को लेते हैं इसका पहला प्रसंग है गिन्नी का सोना हमें उन लोगों से परिचे कराता है यह पाठ जो इस समाज को बेहतर समाज बना कर रहने लाइक बनाये हुए हैं हम सभी जिस समाज में रह रहे हैं जहां सांस ले रहे हैं, जहां काम कर रहे हैं, अगर वह महावल अच्छा नहीं होगा, तो हमें काम करने में भी असुधा होगी, हमें सांस लेने में भी कठिनाई होगी, और हम अपनी पूरी उर्जा के साथ, पूरी शमता के साथ कार्ज नहीं कर सकेंगे. इसलिए इस समाज को बनाने वाले लोगों के प्रती हमें हमेशा एक धन्यवाद की भूनका के साथ साथ उनके प्रती आदर की भी भूनका हमें रखने की आवस्यक्ता है समाज में रहकर सिर्फ सुख सुविधा जुटाना ही हमारा काम नहीं है बलकि इस संसार को जीने और रहने लाइक बनाना भी हमारा काम है आज के समय में यह बहुत बड़ी चुनोती है हम चारों तरफ देखते हैं कि लोग सुख सुविधा जुटाने के लिए बड़ी से बड़ी जो हमारे देश के पुरातन मुल्य हैं उनका भी उलंगन कर जाते हैं मनुष्य मनुष्य के लिए चिंता नहीं करता हम समाज की परवाह नहीं करते हम देश के लिए जो कानून बने हुए हैं उन कानूनों की चिंता नहीं करते हम अपने बड़ों का आदर नहीं करते हम अपने देश के उन पूरोधाओं के प्रती सम्मान नहीं रखते ये सब समस्याएं क्यों आई है ये समस्याएं इसलिए आई है क्योंकि हमने अपने जीवन के लक्ष को सिर्फ सुविधा भोगी बना लिया है कि हम चाहते हैं कि हमें सुविधा प्राप्त हो हमें सुविधा प्राप्त होने से अगर किसी को कष्ट हो रहा है और किसी को असुविधा हो रही है तो होने दो लेकिन हमें सुविधा प्राप्त होनी चाहिए लेकिन बच्चों ये हमें समझना होगा कि हमें सुविधा जरूर चाहिए लेकिन दूसरे को कश्ट दे कर नहीं, समाज के नियमों को तोड़ कर नहीं और समझावता करके नहीं, किस चालाकी से नहीं, किसी को धोखा दे कर नहीं यही हमारा जीवन मुल्य है अगर हम इन जीवन मुल्यों के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे तो निश्चित रूप से हमें सफलता प्राप्त होगी तो आएए अब हम गिन्नी के सोना पाठ पर विचार करते हैं और सबसे पहले इसके उस प्रसंग को समझते हैं जो इसका सार है, तो संच्याला की पाठ छोटा है लेकिन फिर भी इसके पाठ को के सार को समझना अनिवार्ज है तो आईए इसके सार को एक बार समझते हैं कि इस पाठ में क्या है और फिर जहां जरूरत होगी, मैं आपको समझाऊंगा भी कि ये पाठ क्या कहता है लेखा किसमें कहता है कि शुद्ध सोना और गिन्नी का सोना दोनों अलग होता है गिन्नी के सोने में थोड़ा सा तामबा मिलाया जाता है जिस से वह ज्यादा चमकता है और शुद्ध सोने से मजबूत भी हो जाता है यही कारण है कि दुनिया में जितने भी आभूशन बनते हैं उन सब आभूशनों में गिन्नी के सोने का ही प्रयोग किया जाता है गिन्नी का सोना आप ऐसे समझें कि 2 कारेट तामबा और 22 कारेट शुद्ध सोना जब 22 कैरेट शुद्ध सोना और 2 कैरेट तामबा दोनों मिलाकर जब सोना बनाया जाता है तो उसे हम गिन्नी का सोना कहते हैं जिससे आभूशन बनता है यहां आपको यह मैं बता दूँ कि गिन्नी का सोना यहां समाज के उस व्यक्ति का प्रतीक है जो व्यवहारिकता में विश्वास करता है जो व्यवहारिक लोग होते हैं उसे गिन्नी का सोना कहते है इसलिए समाज में वैसे लोगों की पूछ भी अधिक होती है और वह गिन्नी का सोना सुद्ध सोने से मजबूत भी होता है। सुद्ध सोने की तरह ही होता है गिन्नी का सोना परंतु कुछ लोग उसमें व्यवहारिकता का थोड़ा सा तामबा मिला कर चलाते हैं जैसा मैंने अभी आपको बताया। वैसे लोगों को हम प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट भी कहते हैं परंतु वक्त के साथ उनके आदर्स पीछे हटने लगते हैं और व्यवहारिक सूजबूजी केवल आगे आने लगती हैं यानि सोना पीछे रह जाता है और तामबा आगे आ जाता है। कुछ लोग गांधी जी को भी प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट ही कहते थे। वे व्यवहारिक्ता के महत्यों को जानते थे। इसलिए उन्होंने अपने बिलक्षन आधर्स को समाज में चला सके वरना गांधी जी के आधर्स व्यवहारिक्ता के अस्तर पर काम नहीं करते व्यवहारिक्ता को आधर्स के अस्तर पर चलाने के लिए उसमें व्यवहार रुपी तामबे को मिलाना ही पड़ता है बलकि तांबे में सोना मिलाकर उसकी वे कीमत बढ़ाते थे अर्थात वे कभी भी आदर्ष को व्यवहारिक्ता के यस्तर पर नहीं उतारते थे वे व्यवहारिक्ता को यानि व्यवहारवाद को आदर्षवाद के यस्तर पर लेकर जाते थे मैं आपको एक उदाहरन देना चाहूंगा कि गांधी जी सफाई को लेकर स्वच्छता को लेकर कभी भी किसी को कहते नहीं थे कि तुम सफाई करो या स्वच्छ रहो वो खुद करते थे कई ऐसे उदाहरन है मैं आपको एक छोटी सी कहानी यहां बताना चाहूंगा कि एक महिला गांधी जी के पास पहुँची अपने बच्चे को लेकर और बोली कि बापू ये मेरा बच्चा बहुत अधिक मीठा खाता है और ये आपको बहुत मानता है अगर आप इसे एक बार कह दें कि यह मीठा खाना छोड़ दे तो शायद यह मीठा खाना छोड़ देगा गांधी जी ने कहा कि ठीक है तुम आज से पंदरा दिन के बाद इस बच्चे को लेकर आना ठीक पंदरा दिन बाद महिला पहुँची गांधी जी ने बच्चे को अपने पास बूलाया, बहुत प्यार से उसके सर पे हाथ सहलाए और कहा कि बेटा, मीठा नहीं खाना चाहिए, मीठा बहुत अधिक खाने से सेहत खराब हो जाती है, बच्चे ने कहा कि ठीक हमें नहीं खाऊंगा गांधी जी ने कहा कि अब तुम इसको ले जाओ महिला के मन में एक सवाल उठा कि इतनी सी बात अगर कहनी थी तो गांधी जी पिछले दिन क्यों नहीं हमें कह दिये पंदरा दिन मैं इंतजार की, दूर से आई फिर उतनी छोटी सी बात कह रहे हैं महिला के मन में ये प्रस्ण था महिला ने अपने बच्चे को गांधी जी से थोड़ा दूर खड़ा करके और खुद आई और गांधी जी को पूछा कि बापू आप ये बात पिछले दिन क्यों नहीं बताया गांधी जी मुश्कुराए तुमने कहा कि देखी ऐसा है जिस दिन तुम आई थी उस दिन तक मैं खुद बहुत अधिक मीठा खाता था और मैं खुद मीठा खाता रहूं और बच्चे को कहूं कि तुम मीठा नहीं खाओ तो क्या हमाहम एक कहने के काविल है सबसे पहले हमें अपने ब्यवहार में परिवर्तन लाना है उसके बाद हम इस बच्चे को कह सकते हैं इसलिए मैं 15 दिन मीठा बहुत कम खाया हूं अपने आपको मीठा खाने से रोका हूं तब जाकर कही मुझे अधिकार प्राप्त हुआ है कि हम इस बच्चे को कह सकें कि तू मीठा नहीं खाओ हमारे बापु ऐसे थे वे आदर्स की मीठा नहीं खाना चाहिए यहां तक उन्होंने अपने ब्यवहार को बदला वे मीठा जब बंद किये तब वो कहने के अधिकार को प्राप्त किये ठीक यही बाते यहां कही जा रही है कि जो आदर्सवादी लोग होते हैं वे कभी भी आदर्स को नीचे नहीं गिरने देते वे ब्यवहार को आदर्स के उचाईयों तक ले कर आते हैं जिससे समाज में एक नया और एक नई दृष्टिकोन लोगों के भीतर आती है कि समाज को कैसे हम आगे लेकर चले समाज के पास शास्वत मुल्यों जैसा कुछ है तो वह के बल समाज को आगे लेकर जाने का है वह पीछे ले जाने का नहीं है क्योंकि अपने स्वार्थ के कारण ही आज के समाज में प्रतेक व्यक्ति काम करता है और उसकी जब सिध्धी हो जाती है तो वह उस काम से किनारा कर लेता है इसलिए जो ब्यवहारवादी लोग होते हैं वे हमेशा समाज के आगे अपने स्वार्थ के लिए ही किसी मुल्य का या किसी कौशल का प्रियोग करते हैं और जब उनका स्वार्थ सिद्ध हो जाता है तो वो समाज से किनारे कर जाते हैं इसलिए जो व्यभार वादी लोग हैं वे समाज को हमेशा नीचे ले जाते हैं और जो आदर्श वादी लोग है वो हमेशा समाज को आगे ले कर जाता है कहा भी जाता है कि आदर्श किसे कहते हैं आदर्श जो होना चाहिए उसे आदर्श कहते हैं और यथार्थ क्या है जो हमारे सामने है वह यथार्थ है और व्यभार क्या है जिसमें हमें हित हो वह काम कर ब्यभार है तो ब्यभार यथार्थ और आदर्स इस तीनों के बीच मनुस्य का जीवन घूमता रहता है तो समाज को बनाने के लिए हमें आदर्सवाद का होना बहुत ही जरूरी है और हमें आदर्सवादी होना भी जरूरी है लेकिन लेखक ने यहां एक विकल्प भी दिया ह लिखक पहले कहता भी है कि हम अक्सर क्या करते हैं अगर हम व्यभारिक होने लगते हैं तो हमें पता ही नहीं रहता कि हम अपने जीवन में कितना व्यभार को शामिल करें और कितना आदर्श को शामिल करें दरसल हम अपने स्वार्थ के कारण लगातार हम अपने व्यभार में बदलाव लाते रहते हैं और हम नीचे चले जाते हैं और हमें पता ही नहीं चलता कि हम अपने व्यक्तित्यों को कितना नीचे गिरा चुके हैं जिस तरह एक सुनार जब सोने में तांबा मिलाना शुरू करता है तो शुरू में वो दो कैरेट ही मिलाता है लेकिन जब उसे मुनाफ़ा होने लगता है तो कई बार आप देखते हैं अपने घर परिबार में कि जब आप कोई आभूशन खरीद कर लाते हैं और उसका जब टेस्ट कराते हैं तो पता चलता है कि इसमें तो 16 कैरेट ही सोना है बाकी 8 कैरेट तो तामबा मिला हुआ है यानि जो आभूशन विक्रेता है उसने मुनाफ़े की लालच में यानि व्यवहारीक्ता के कारण उसने सोने में अधिक तामबा मिला दिया जिस तरह हम अपने जीवन में अपने आदर्स में अगर थोड़ा सा विवहार मिला कर चलें तो समाज बहुत अच्छा होगा लेकिन अगर हम अपने स्वार्थ के कारण लगातार अपने विवहार में अगर तामबा मिलाते जा रहे हैं और अपने स्वार्थ के कारण आदर्स को नीचे लेकर आ रहे हैं तो ये समाज के लिए बहुत ही अच्छा नहीं कहा जाएगा क्योंकि आने वाला जो समय है वो निश्चित रूप से आप से सवाल पूछेगा और उस समय आप सवाल का जवाब देने की स्थिति में नहीं रहेंगे तो आदर्स वादी जो लोग होते हैं वो हमेशा शुद होते हैं और समाज की चिंता करते हैं समाज को आगे लेकर जाते हैं और समाज के लिए अपने आपको बलीदान भी कर देते हैं विद्यार्थियों तो इस तरह गिन्नी के सोना पाठ का सार हम लोगों ने समझा और हमें उमीद है कि आपके मन में जितने भी तरह के प्रशन होंगे उन सारे प्रस्णों का जवाब इस पाठ के सार की जो हमने ब्याख्यात्मत प्रस्तूती की है इसमें आपको समझ में आ गया होगा लेकिन लेखक लाश्ट में एक वक्तव्य देता है इस प्रसंग में वह प्रसंग है कि ब्यवहारवादी लोग हमेशा सजग रहते हैं सजग रहने का भी प्राय क्या है हमेशा सचेत रहना कि कहां कौन सा काम करेंगे तो हमें लाब होगा और कौन सा काम करेंगे तो हमें हानी होगी यानि लावहानी का हिसाब लगाकर ही वे कदम उठाते हैं वे जीवन में सफल भी होते हैं आप अपने आज़ पास देखते होंगे बहुत सारे लोग सफल है किस तरह से सफल हैं? कैसे सफल हैं? समाज के सफलता का मानक क्या है? और उस मानक पर वो कितने खरे हैं, ये सब आप भली भाती समझते हैं वे दूसरों से आगे भी जाते हैं, आर्थिक दृष्टी से, सामाजिक दृष्टी से दोनों तरह से वे विकास करते हैं, पर क्या ऐसे लोगों को आप कह सकते हैं कि ये उपर चड़ रहे हैं, नहीं कह सकते, क्योंकि ये खुद उपर चड़ रहे हैं, उनके साथ और कोई उपर नहीं चड़ रहा है इसलिए लेखा कहता है कि खुद उपर चड़ें और दूसरे को भी उपर लेकर चलें यानि संगबदध्धम, संगचद्धम एक साथ बढ़ो और एक साथ चलो परस पराव लंब से उठो तथा बढ़ो सभी एक दूसरे का सहारा बनकर एक दूसरे की मदद करते हुए जब हम जीवन में आगे बढ़ते हैं तो उस व्यक्ति को हम कहते हैं कि वो उपर बढ़ रहा है तो खुद उपर चड़ें और दूसरे को भी उपर लेकर चलें यही सबसे महत्व की बात है यह काम हम समाज में अक्सर देखते हैं कि व्यभार वादियों द्वारा यह नहीं होता है यह काम आदर्श वादी लोग ही किया करते हैं अगर समाज के पास कुछ सास्वत मुल्य जिसे हम आज याद करते हैं सत्य को, अहिंसा को, प्रेम को, सदाचार को, शान्ती को, दान को, करुणा को तो यह क्या व्यभार वादी लोगों ने दिया है? नहीं यह जिन मुल्यों की बात हमने की यह आदर्श वादी लोगों के द्वारा समाज को दिया गया है और आज भी यह उतने ही महत्व रखते हैं जितने प्राचीन काल में रखते थे मध्य काल में रखते थे और आज भी वह उतना ही महत्व रखते हैं और आने वाला जो समय है उसमें भी वो उतना ही महत्व रखेंगे इसलिए इन्हें सास्वत मुल्य कहा गया है आधर्सवादी लोगों का दिया हुआ है और व्यवहारवादी लोगों ने तो समाज को हमेशा से नीचे गिराया है क्योंकि उनके नजर में स्वार्थ से उपर और कोई वस्तु नहीं होती स्वार्थ वावना से बढ़कर और कोई भावना नहीं होती उससे बढ़कर कोई मुल्य नहीं होता इसलिए समाज में आज हम गिरावट देख रहे हैं क्योंकि ऐसे लोगों की संख्या अधिक हो गई है और आप सब इन मुल्यों को अपने भीतर उतारें और देश के लिए एक अच्छा नागरिक बन कर अपना योगदान दे तभी इस पाठ की सफलता होगी द्यार्थियों हमने कुछ महत्वपून प्रश्ण भी आपके लिए यहां चाहता हूँ कि आपको बताओं जैसे आप अभ्यास कर सकते हैं शुद्ध सोना और गिन्नी का सोना में क्या आंतर है प्रैक्टिकल आइडियोलिस्ट से आप क्या समझते हैं गांधी जी का उदाहरण लेखक ने क्यों दिया है शाश्वत मुल्य से आप क्या समझते हैं गिन्नी का सोना पाठ का संदेश अपने शब्दों में लिखिए तो इस प्रकार आप गिन्नी का सोना पाठ तयार कर सकते हैं अभ्यास कर सकते हैं और अभी अगली कड़ी में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा जेन की देन की क्या सब गया कि तबने अभी के संदेश अच्यार के समझते हैं, जे ने की का तो इसमारे की क्या विए कि दो इस अभ्यास कर एंग, और र रही आपके भी का सथयोह विराऊ रριह वाल वाल कर तो, को तो पहर नहरा है, जे ब सा हैं जे कि akin